jaipur, भारत Rajasthan का गुलाबी शहर। आज हम jaipur की गलियों में हैं। ये है यहाँ का हवा महल। हम चले हवा महल के अंदर। देख सकते हैं ये काफ़ी बड़ा है। कहा जाता था पुराने ज़माने में रानियाँ और उनकी दासियाँ बाहर की जो कार्यक्रम होते थे उन्हें इस हवा महल की खिड़कियों से देखा करती थी। ये काफ़ी बड़ा है और काफ़ी सुंदर है। हर एक जगह खिड़की बनी हुई है। यहाँ से जो बाहर की परेड हुआ करती थी या राजा युद्ध से आने के बाद जब उनका स्वागत किया जाता था, इस झरोखे से वो उन्हें देखा करती थी। इसी महल में आपको जगह जगह ये पपेट शो देखने को मिलेगा। jaipur को बसाया राजा जयसिंह दो ने, जो प्रिंस ऑफ वेल्स एल्बर्ट के आने की खुशी में शहर को खूबसूरत बनवाना चाहते थे, जिन्होंने गुलाबी रंग सारे शहर को दिया, जो कि आतिथ्य यानी हॉस्पिटैलिटी का प्रतीक माना जाता है। उसी के साथ साथ यह रंग सैंडस्टोन की दीवार पे काफ़ी अच्छा जचता है। से हम चलते हैं City palace. Jaipur का City palace काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ अंदर काफ़ी जगह वीडियो लेना, फ़ोटो लेना मना है। काफ़ी सुंदर ऐसी कारागिरी, जहाँ पे आपको हिंदू आर्किटेक्चर उसी के साथ साथ मुग़ल इम्प्रेशंस देखने को मिलेंगे। ये काफ़ी सुंदर तरह से मेंटेन किया हुआ है। यहाँ पे पीछे महल का एक हिस्सा है जहाँ पे आज भी रॉयल फैमिलीज रहती हैं। यहाँ पे है म्यूज़ियम जहाँ पे उस वक्त के राजाओं की की कई चीज़ें हैं जो देखना काफ़ी बढ़िया लगा। और कई चीज़ें महल के एक हिस्से में है चार ऋतुओं से संबंधित चार दरवाजे जो कि काफ़ी खूबसूरत हैं। इस महल के सामने की तरफ है जंतर मंतर जो कि काफ़ी इंस्ट्रूमेंट्स उस ज़माने में बनाए गए थे। उसके बाद होगा राजस्थानी खाना, Dal Bati Churma. यहाँ से हम निकल पड़े आमेर किले की तरफ। आमेर किला एक काफ़ी बड़ा किला है। बादशाह अकबर और जोधाबाई यहाँ पे रहा करते थे। ये है किले का निचला हिस्सा जो कि एक गार्डन की तरह बनाया गया है और यहाँ पे शाम को एक लाइट शो भी होता है। ये किला काफ़ी साफ सुथरा और काफ़ी बड़ा है। इसमें काली माता का मंदिर है जो काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ की कारीगरी देखने जैसे हैं। ये यहाँ का शीश महल है जो कि काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ पे सभी बेल्जियम मिरर लगे हुए हैं और ये सब काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं। ये जो आप रंग देख रहे हैं ये नेचुरल कलर से पेंट किया हुआ है जो आज भी बरकरार है। किला दूर से भी उतना ही खूबसूरत दिखता है।
ये है पन्ना मीना कुंड स्टेपवेल। ये आमेर के किले के करीब ही है। ये आप देख सकते हैं, ये एक पानी का स्रोत है जो काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ से हम चले जयगढ़ किले की ओर। जयगढ़ किला, अंबर किला, ये सभी अरावली रेंजेस में बसे हुए हैं। जयगढ़ किला अंबर किले से करीब है। कहा जाता है अंबर किले से जयगढ़ किले के लिए एक गुप्त सुरंग है, जहाँ से राजा मानसिंह आया जाया करते थे। देख रहे हैं, ये है झंडा, जिसे पचरंगा कहा जाता है। इस किले में आशिया की सबसे बड़ी तोप आज भी है, जिसे बनाया गया, टेस्टिंग के लिए निकाला गया, लेकिन उसके बाद इसका इस्तेमाल कभी नहीं हुआ। आज भी रॉयल फैमिलीज़ इसकी शस्त्र पूजा करते हैं। जयगढ़ किले में पानी के लिए कई सारी योजनाएँ बनाई गई थी। किले की सैर के बाद गर्मा गर्म राजस्थानी खाना और यहाँ से हम निकल पड़े बिरला मंदिर। बिरला मंदिर भी काफ़ी खूबसूरत है और jaipur का काफ़ी खूबसूरत ऐसी जगह जिसे कहते हैं पत्रिका गेट, आप देख सकते हैं। काफ़ी सीनिक है, काफ़ी फोटोजेनिक है। फ़िलहाल ये इंस्टाग्राम पे काफ़ी पॉपुलर ऐसी जगह है रील्स के लिए। पत्रिका गेट के साथ आज का दिन यही ख़त्म हुआ।